ayodhya में भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। इसके लिए श्रीराम जन्मभूमि स्थल की खुदाई की जा रही है। खुदाई में प्राचीन मंदिर के अवशेष और मूर्तियां मिली हैं। इसकी जानकारी श्रीराम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव champatrai ने ट्वीट कर दी। उन्होंने बताया कि खुदाई में अनेकों मूर्तियां और स्तंभ मिले हैं। तस्वीरों में देखने पर ये मूर्तियां और स्तंभ काफी प्राचीन नजर आते हैं। ayodhya में rammandir निर्माण का कार्य तेज गति से किया जा रहा है। इसके साथ ही जनवरी दो हज़ार चौबीस में प्राण प्रतिष्ठा की भी तैयारी है। इसे लेकर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। दो हज़ार उन्नीस में rammandir को लेकर फैसला आने के बाद से ही रामनगरी लगातार चर्चा में है। ayodhya में rammandir निर्माण के साथ ही करीब बत्तीस हजार करोड़ की विकास योजनाओं पर भी काम चल रहा है। नगर में एक बड़े एयरपोर्ट का भी निर्माण कराया जा रहा है। मंदिर निर्माण शुरू होने के साथ ही यहां बड़ी संख्या में राम भक्तों का आना शुरू हो गया है। श्रीराम जन्मभूमि ट्रस्ट समय-समय पर मंदिर निर्माण की तस्वीरें जारी करता है और अब निर्माण के दौरान ही खुदाई के बाद इन अवशेषों की तस्वीर भी खुद champatrai ने जारी की है। आपको बता दें कि champatrai ने जो फोटो शेयर की है उसमें अवशेष इकट्ठे करके रखे गए हैं। अक्सर मंदिर निर्माण से जुड़े हुए वो फोटोज शेयर करते हैं, लेकिन इस बार जो तस्वीर उन्होंने शेयर की है वो अपने आप में हैरान करने वाली है। कई स्तंभ और मूर्तियां हैं जो कि खुदाई के बाद मिले हैं और उन सभी को एक साथ रखकर फोटो ली गई है। इसमें दर्जन भर से ज्यादा मूर्तियां नजर आ रही हैं, कई स्तंभ नजर आ रहे हैं और शिलाएं भी शामिल हैं। इन शिलाओं में देवी देवताओं की कलाकृतियां उभरी हुई हैं। फोटो में मंदिर में लगने वाले स्तंभ भी नजर आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि खुदाई के दौरान मिले इन अवशेषों को रामलला के भव्य मंदिर में श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए रखा जाएगा। rammandir के भूमि पूजन के तीन साल पूरे हो चुके हैं। मंदिर के लगभग सत्तर फीसदी काम होने का दावा किया जा रहा है और ट्रस्ट के मुताबिक मंदिर का गर्भगृह बनकर तैयार है। तो प्रथम तल के स्तंभों को भी लगाने का काम प्रारंभ कर दिया गया है। प्रथम तल पर राम दरबार की स्थापना होगी। वहीं जनवरी दो हज़ार चौबीस में rammandir भक्तों के लिए खोल दिया जाएगा। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा भी जनवरी में ही की जाएगी और कार्यक्रम में खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल होंगे। इन तस्वीरों को लेकर भी अब काफी हलचल है कि क्या ये दो हज़ार चौबीस के लिए उठाया गया कदम है जिससे भाजपा को अपने लिए माहौल बनाने में फायदा मिले।
लोग ये भी सोच रहे हैं कि क्या इन अवशेषों का मंदिर के निर्माण में ही इस्तेमाल किया जाएगा। पहले ही ज्ञानवापी का मामला गरमाया हुआ है और सर्वे में कई पुरातत्व अवशेष मिलने का दावा किया जा रहा है। ऐसे में इस तस्वीर ने लोगों के अंदर कौतूहल भी पैदा कर दी है कि क्या ये अवशेष त्रेता युग यानी राम के युग के हैं। इस पर ट्रस्ट की तरफ से कुछ भी नहीं कहा गया और ना ही यूपी सरकार ने इस पर कोई आधिकारिक बयान दिया है। लेकिन हाँ, ये खबरें राम भक्तों के लिए काफ़ी खुश करने वाली हैं कि मिले हुए अवशेषों को दर्शन के लिए रखा जाएगा, यानी आम लोग भी इन अवशेषों को देख पाएंगे जो कि खुदाई में मिले हैं।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।